इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की Exercise 13B के क्वेश्चन नंबर 31 से लेकर 39 तक करेंगे। इसके पहले जो क्वेश्चन है मैं ऑलरेडी उन्हें अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वन बाय वन इन क्वेश्चंस को करना शुरू करते हैं। ओके, एक बेलन का आयतन और वक्र पृष्ठ क्रमशः ये है, बेलन की ऊंचाई और आधार की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन में क्या दिया है, बेलन का आयतन, बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच होता है और ये दिया है 24750 और वक्र पृष्ठ दिया है, तो बेलन का वक्र पृष्ठ ये होता है टू पाई आर एच और ये भी दिया है 3300, है ना। ये सेंटीमीटर क्यूब है और ये सेंटीमीटर स्क्वायर है। यहाँ पर देखो हमें, देखो हमें आर और एच फाइंड करना है। आप चाहो तो आर और एच शुरू में लिख सकते हैं कि माना बेलन की जो ऊंचाई है ये बराबर एच है और त्रिज्या ये आर है। हमें ये दोनों ज्ञात करने हैं। कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। इसको समीकरण नंबर एक नाम दे देते हैं, ये समीकरण नंबर दो है। अगर हम इन्हें भाग देंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो समीकरण एक को समीकरण दो से भाग देने पर तो पाई आर स्क्वायर एच ऊपर आएगा, टू पाई आर एच नीचे आएगा, है ना। This upon this equals to two four seven five zero ऊपर आएगा और डबल थ्री डबल ज़ीरो नीचे आएगा। अब यहाँ पर सिंप्लीफाई करते हैं, पाई से पाई कटा, एच से एच कटा, एक आर से एक आर कटा, और यहाँ पर भी थोड़ा सिंप्लीफिकेशन, ये ग्यारह से जाएगा, ग्यारह से बिल्कुल जाएगा, ग्यारह दूने बाईस, ग्यारह दूने बाईस, पाँच, फिर ये जाएगा पंद्रह से जाएगा, पंद्रह दूने तीस, पंद्रह, पंद्रह बटे दो आ गया है। यहाँ पर दो से दो कट रहा है तो क्लियरली are बराबर पंद्रह आ गया है। तो यहाँ पर आर आ चुका है पंद्रह सेंटीमीटर, यानी त्रिज्या आ चुकी है, ठीक है। अब आर के मान को हम चाहे इसमें रखें या इसमें रखें, आंसर आ जाएगा। इसमें रखना ज़्यादा सही है। तो टू पाई आर एच ये है थर्टी थ्री हंड्रेड, तो टू इंटू पाई है बाईस बटे सात, आर है पंद्रह और एच हमें निकालना है, और इस तरह से एच आ जाएगा Three three zero zero into seven upon two into twenty two into fifteen, ग्यारह दूने बाईस, ग्यारह तीन तैंतीस, ये हुआ पंद्रह दूने तीस, दो से कटा दस, दो से कटा पाँच, पाँच से पैंतीस, और ये आ जाएगा थर्टी फाइव सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर, ठीक है ना। तो ये त्रिज्या है और ये ऊंचाई है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, एक लकड़ी का टुकड़ा है वो किस प्रकार से है। देखो इसका जो आधार है ये तीस बाई तीस है, तो ये आधार है, ओके। तो ये जो है तीस सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर और ऊंचाई है सेवेंटी सेंटीमीटर। तो ये हमारे पास एक लकड़ी का टुकड़ा है, इसमें एक सबसे बड़ा बेलन काटा गया है। तो सबसे बड़ा बेलन कैसे कटेगा इसमें? इस प्रकार से एक बेलन यहाँ पर बनाया गया है और ये बेलन सबसे बड़े से बड़ा बेलन जो हम बना सकते हैं वो हमने बनाया है। अगर हम इसको काट दें तो जो शेष लकड़ी है उसका क्या आयतन होगा? तो सीधी सी बात है, हमें इस लकड़ी के टुकड़े का जो शुरू में एक घनाभ के आकार का था उसका आयतन हम ज्ञात करेंगे, बेलन का आयतन ज्ञात करेंगे और माइनस कर देंगे। तो सबसे पहले लकड़ी के टुकड़े का आयतन, तो ये होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, है ना, यानी तीस गुणा तीस गुणा सत्तर, तीन तिया नौ, नौ सत्ते तिरसठ, ये तो हुआ लकड़ी का आयतन, लकड़ी के टुकड़े का आयतन। अब बेलन की बात करते हैं। तो जो बेलन है इसकी त्रिज्या क्या है? तो बेलन की त्रिज्या तीस का हाफ कर देंगे हम, तो ये आ जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर। जो ऊंचाई है ये तो सत्तर ही रहेगी, आप समझ रहे हैं ना। देखो पहली बात तो बेलन की त्रिज्या आप सोच रहे होंगे कि पंद्रह कैसे हुई। देखो बेलन का जो व्यास है ये बिल्कुल जो लकड़ी का टुकड़ा है उसकी लंबाई के बराबर है, आप देख सकते हैं। तो इसका आधा करेंगे तो इसकी त्रिज्या आ जाएगी, इसलिए पंद्रह है। और जो बेलन की ऊंचाई है ये तो पूरा लकड़ी के टुकड़े की ऊंचाई के बराबर ही है, तो एच आ जाएगा सेवेंटी सेंटीमीटर। तो बेलन की त्रिज्या ये है, ऊंचाई ये है, तो आयतन हम आराम से ज्ञात कर सकते हैं। आयतन होता है pi r square h. Pi है बाईस बटे सात, आर है पंद्रह, उसका स्क्वायर करेंगे यानी दो बार गुणा करना है, एच है सेवेंटी, ये कटा ये दस आया, तो ये हो जाएगा four nine five hundred centimetre cube. और तो लकड़ी के शेष भाग का आयतन क्या होगा, शेष लकड़ी का आयतन। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पूरी लकड़ी का आयतन उसमें से माइनस करेंगे जो बेलन हम निकाल चुके हैं, और माइनस करके आ जाएगा तेरह हज़ार पाँच सौ सेंटीमीटर क्यूब। तो ये हमारा फाइनल आंसर है। एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर, व्यास 6 सेंटीमीटर है। देखो एक लंबवृत्तीय बेलन इस प्रकार से है। इस बेलन को पिघलाकर छोटी छोटी डिस्क बनाई जाती हैं, बेलनाकार डिस्क। देखो डिस्क भी बेलनाकार है और ये भी बेलन है। डिस्क कुछ इस प्रकार से है, तो ये यहाँ पर डिस्क बन गई है। ये भी बेलनाकार है, ये भी बेलनाकार है। तो इससे इसको पिघलाकर हमने ये डिस्क बनाई है यहाँ पर, ठीक है ना। इसको पिघलाया है और इस प्रकार की डिस्क बनाई है, खूब सारी बन जाएंगी ऑब्वियसली। तो कितनी बनेंगी ये हमें पता करना है। तो सीधी सी बात है, इसका आयतन ज्ञात करेंगे हम, फिर इसका आयतन ज्ञात करेंगे हम, उनको भाग दे देंगे तो पता चल जाएगा कितनी डिस्क हैं। तो लंबवृत्तीय बेलन के लिए, यानी इसके लिए जो लंबवृत्तीय बेलन है इसकी ऊंचाई क्या है, 12 सेंटीमीटर, और इसका व्यास 6 सेंटीमीटर। तो व्यास अगर 6 है तो त्रिज्या हो जाएगी सिक्स अपॉइंट टू यानी 3 सेंटीमीटर। एच और आर हमारे पास हैं, तो इसका आयतन क्या होगा? आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई की वैल्यू नहीं रखेंगे हम क्योंकि एंड में उसने कटना ही है। आर थ्री है तो थ्री का स्क्वायर करेंगे, एच बारह है, तीन तिया नौ, बारह नौ में एक सौ आठ, एक सौ आठ पाई आ गया हमारा, इतना सेंटीमीटर क्यूब ये आयतन है। अब डिस्क की बात करते हैं। डिस्क की जो ऊंचाई है ये है टू मिलीमीटर, है ना। इसकी मोटाई यानी ऊंचाई मोटाई बात एक ही है, टू मिलीमीटर, लेकिन सारा हिसाब किताब सेंटीमीटर में है तो हम इसको लिख देंगे ज़ीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर। और जो इसकी, अ, इसकी त्रिज्या है, तो व्यास जो है ये है टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर। तो जब हम त्रिज्या की बात करेंगे तो two point four divided by two यानी वन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो आयतन क्या होगा इसका? आयतन आप जानते हैं pi r square h formula होता है। पाई की वैल्यू पुट नहीं करेंगे जैसे हमने यहाँ पे भी नहीं की थी। आर है 1.2, इसका स्क्वायर करना है, और एच है 0.2, तो ये हो जाएगा 1.2 का स्क्वायर होता है 1.44 इंटू टू किया तो two eight eight, zero point two eight eight, और यहाँ पे पाई आ गया है सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, यानी हमें इसका आयतन मिल चुका है, इसका आयतन मिल चुका है, बस इनको भाग देना है। तो इसीलिए कुल डिस्कों की संख्या, तो इसमें हम क्या करेंगे, इस आयतन में से, इस आयतन में हम भाग देंगे किसका, 0.288 पाई का, है ना। सेंटीमीटर क्यूब दोनों तरफ है तो वो तो खैर कट ही जाएगा, पाई से पाई भी कट जाएगा। हमारे पास है 108 डिवाइडेड बाई 0.288। इसे कैसे कैलकुलेट करें, पॉइंट हटाओ, तीन ज़ीरो लगा दो, क्योंकि नीचे तीन स्थान हैं, पॉइंट के बाद तीन अंक हैं। फिर ये बारह से जाएगा, बारह नौ एक सौ आठ, तो ये हुआ नौ हज़ार, और बारह से ये जाएगा तो बारह दूनी चौबीस, बारह चौको अड़तालीस। फिर ये जाएगा तीन से, तो तीन अठे चौबीस, और ये तीन से जाएगा तो तीन हज़ार। फिर आठ से ये चला जाएगा तो आठ तीन चौबीस, तीन सौ पचहत्तर आएगा ये, थ्री सेवेंटी फाइव डिस्क, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, बाईस मीटर गुणा दस मीटर के छत से वर्षा का पानी बहकर एक मीटर त्रिज्या के आधार और तीन दशमलव पाँच मीटर ऊंचे बेलनाकार बर्तन में एकत्र होता है। यदि बर्तन पूरा भरा हो तो ज्ञात कीजिए कि कितने सेमी वर्षा हुई थी। देखो क्वेश्चन सिंपल है ये। जो छत है इसकी लंबाई चौड़ाई दी है और और मान लो कि छत इतनी वर्षा हुई है ना भाई, छत पे मान लो कि बंद कर रखा है वो, वो कहीं पानी जाने का रास्ता नहीं है, तो छत पे इतनी हाइट की वर्षा हुई, इसकी ऊंचाई मान लो एच है, लंबाई है 22 मीटर, चौड़ाई है 10 मीटर। अब जब ये इतनी बारिश हुई तो उसके बाद क्या किया कि यहाँ से पानी निकाला और ये एक बर्तन में रखा, बर्तन में डाला जो कि बेलनाकार बर्तन है, और ये बेलनाकार बर्तन पूरा भर जाता है इस पानी से। तो क्वेश्चन ये है कि कितने सेमी वर्षा हुई थी, यानी पानी इस छत पर कितनी हाइट तक भरा हुआ था। तो हम क्या लिखेंगे कि माना एच सेंटीमीटर वर्षा हुई। देखो अब लेकिन सब कुछ मीटर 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 में है, तो हम एक काम करते हैं, एच को मीटर लिखते हैं, माना एच मीटर वर्षा हुई, बाद में सेंटीमीटर में बदल देंगे। तो छत पे पानी का आयतन जो होगा वो इस बेलनाकार बर्तन के पानी के आयतन के बराबर होगा। तो छत पर पानी का आयतन बराबर बेलनाकार बर्तन में पानी का आयतन।
तो छत जो है वो उसका आकार है घनाभ का, और जो बर्तन है वो तो बेलन तो लिखा ही मैंने, बेलनाकार बर्तन है। तो अब क्या होगा इनका आयतन, तो आयतन होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। बेलनाकार बर्तन का आयतन, तो बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच। लेकिन एक काम करो, ये एच हमने यहाँ पे ले लिया ना, तो इसको, इसकी हाइट को कैपिटल एच ले लो, है ना, या अगर आप इसको एक्स लेते तो फिर इसको हम एच ले सकते थे, है ना, इस तरह से। तो एक काम करो, इसको एक्स ले लो, अब ये स्मॉल एच हो जाएगा इस तरह से। यहाँ पे वैल्यूज़ पुट करनी है, ये है 22 गुणा 10 गुणा एक्स हमें ज्ञात करना है, और पाई जो है ये है बाईस बटे सात, आर है त्रिज्या, त्रिज्या क्या है 1 मीटर आधार की त्रिज्या, यानी इसका जो त्रिज्या है वो 1 मीटर है, और ऊंचाई है 3.5। तो one square into three point five, तो कटेगा ये 0.5 आ जाएगा, और 22 से तो 22 कट ही गया, और यहाँ पर जो है x आ जाएगा 0.5 अपॉन टेन, है ना, ये 10 यहाँ से नीचे आ जाएगा, यानी ये होगा 0.05 मीटर। तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम 100 से गुणा करेंगे तो हो जाएगा 5 सेंटीमीटर। तो 5 सेंटीमीटर वर्षा हुई, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर 35 है, एक बेलनाकार बर्तन जिसके आधार की त्रिज्या 7.2 सेंटीमीटर है, तो ठीक है, एक बेलनाकार बर्तन है, तो इसके आधार की त्रिज्या है 7.2 सेंटीमीटर, इसमें कुछ पानी भरा है, तो मान लो इसमें इतना लेवल तक पानी भरा है। अब इसमें 4 सेमी त्रिज्या का बेलन पूरा डुबोया जाता है, यानी एक बेलन है उसको पूरा इसमें डुबो दिया गया, एक दूसरा बेलन, तो मान लो कि ये बेलन है जिसको इसमें डुबो दिया गया है पूरा का पूरा। इस वजह से, यानी इसे डुबाने से क्या होता है कि जो अब पानी का तल है ये उड़ जाता है, कितना ऊपर हो जाता है, 5 सेंटीमीटर ये है। तो डुबाए गए बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, यानी जो बेलन डुबाया गया है हमने इसकी ऊंचाई ज्ञात करनी है। क्वेश्चन समझ आ गया आपको?
तो देखो, सीधी सी बात यह है कि जो डुबाया गया बेलन है उसका आयतन बराबर बढ़े हुए पानी का आयतन। तो सबसे पहले जो बड़ा बर्तन है उसके लिए देखते हैं। बड़ा बेलनाकार बर्तन जो है उसके लिए अगर हम देखें तो उसकी त्रिज्या है 7.2 सेंटीमीटर और जो पानी का स्तर उठा है वो है 5 सेंटीमीटर। अगर हम देखेंगे डुबाए हुआ डुबाया हुआ बेलन जिसको डुबाया गया है, तो डुबाया गया बेलन जो है इसकी अगर हम त्रिज्या देखें तो ये है चार सेमी त्रिज्या का बेलन डुबाया जाता है और इसकी हमें ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर हम बड़ा आर ले लेते हैं और यहाँ पे बड़ा एच ले लेते हैं ताकि दोनों के आर और एच में अंतर लगे, नहीं तो दोनों को हम small R small R small H small H नहीं लिख सकते, ठीक है ना, ऐसा सही नहीं लगता है। अब हुआ ये कि जो हमने छोटा बेलन इसमें डाला इसकी वजह से पानी का स्तर उठा है, तो हम ये लिखेंगे कि डुबाए गए बेलन का आयतन बराबर उठे हुए या बढ़े हुए पानी का आयतन। तो सिंपल है, डुबाए जो हमने बेलन डुबाया वो उसका सीन ये है। तो फॉर्मूला तो वही लगता है, पाई आर स्क्वायर एच बराबर पाई इसमें आर कर देंगे और इसमें कैपिटल एच ले लेंगे क्योंकि दोनों ही बेलन है। पाई से पाई कटा, जो बेलन डुबाया है उसकी त्रिज्या चार है तो चार का स्क्वायर, एच तो हमें निकालना है, और जो बड़ा है सेवन पॉइंट टू का स्क्वायर और हाइट है फाइव, तो एच आ जाएगा सेवन पॉइंट टू गुणा सेवन पॉइंट टू गुणा पाँच बटे चार गुणा चार, तो चार अठे नहीं चार एकम अठारह चौका बहत्तर, ये वन पॉइंट एट आया, ये भी वन पॉइंट एट आया, और इसे गुणा करेंगे हम तो ये आएगा, हाँ ये पाँच का गुणा करेंगे नब्बे आएगा और अठारह नमे एक सौ बासठ, तो ये नौ, ये आया सिक्सटीन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, एक खोखले बेलनाकार पाइप के बाहरी और भीतरी व्यास क्रमशः ये हैं। यदि पाइप की लंबाई इक्कीस सेंटीमीटर है तो इसका संपूर्ण पृष्ठ और आयतन ज्ञात कीजिए। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, अच्छे से आप इसे समझिए। तो सबसे पहले तो खोखला बेलनाकार पाइप किस तरह से होता है, तो यहाँ पर हमारे पास एक खोखला बेलनाकार पाइप है। यहाँ पर आप देख सकते हैं खोखले का मतलब ये अंदर इसकी स्पेस है, अंदर इसका खाली है। तो हमारे पास ऐसी परिस्थिति में देखो ये है जो बाहरी व्यास होता है, अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की बात करूँ पूरा, ये, ये है बाहरी, बाहरी व्यास वैसे पूरा है, मैं इसको बाहरी त्रिज्या कहूँगा, ठीक है ना। और भीतरी त्रिज्या की अगर मैं बात करूं तो वो है यहाँ से और यहाँ तक, इतना ये भीतरी त्रिज्या है। आपको बात समझ आ रही है? बाहरी त्रिज्या ये जो ब्लू कलर में ये लाइन ड्रॉ की है और भीतरी त्रिज्या जो ये ब्लैक में लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये बेसिक इन्फॉर्मेशन लिख देते हैं कि माना बाहरी त्रिज्या ये कैपिटल आर है और भीतरी त्रिज्या स्मॉल आर है, और जो पाइप की लंबाई है, पाइप की लंबाई एच, ये ठीक है। तो यहाँ पे अब आप समझिए हमें ज्ञात करना है, देखो इनको भी लिख देते हैं वैसे। बाहरी त्रिज्या की अगर मैं बात करूं तो बाहरी व्यास में दो से भाग देंगे तो हमें बाहरी त्रिज्या मिल जाएगी। भीतरी त्रिज्या कैसे निकलेगी? जो भीतरी व्यास है उसमें दो से भाग दे दो तो ये भीतरी त्रिज्या निकल जाएगी। और जो पाइप की लंबाई है, ये लंबाई ऊंचाई बात एक ही है, ये है 21 सेंटीमीटर। तो ये हमने बेसिक इन्फॉर्मेशन लिख दी है। यहाँ पर हमें ज्ञात करना है संपूर्ण पृष्ठ, ये निकालना मुश्किल है, आयतन थोड़ा आसान है। संपूर्ण पृष्ठ में क्या-क्या होता है? संपूर्ण पृष्ठ में एक तो बाहरी, देखो आप कल्पना कीजिए कि आपके पास एक ऐसा खोखला बेलन है और आपको इसे हर जगह से पेंट करना है, तो कहाँ-कहाँ से पेंट होगा? एक बाहर की तरफ से पेंट होगा, तो हम लिखेंगे संपूर्ण पृष्ठ, इसमें बाहरी वक्र पृष्ठ आएगा। इसके बाद भीतर की तरफ से भी इसको पॉलिश करोगे तो भीतरी वक्र पृष्ठ, और इसके बाद ऊपर का जो ये हिस्सा है, ये वाला हिस्सा यहाँ भी पेंट होगा और नीचे भी ये वाला हिस्सा है यहाँ भी पेंट होगा, ठीक है। तो हम इसको सिरा के सिरे कह सकते हैं, सिरों का क्षेत्रफल।
बाहरी वक्र पृष्ठ क्या होगा? ये है, देखो वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच। बाहरी के लिए बड़ा आर रखेंगे हम, भीतरी के लिए छोटा आर रखेंगे। और जो सिरों का क्षेत्रफल है, अब सिरा देखो, ये भी एक अलग कहानी इसकी। तो ये जो सिरा है, ये आप टॉप वाला हिस्सा देखो, मैं उसको अगर आप ऊपर से देख रहे हो, अगर यहाँ से आप इसको देखें, ये आपकी आंख है, अगर आप इसको ऐसे ऊपर से देखें तो आपको ऐसे दिखेगा। और ये जो मैंने ये बना रखा है इस तरह से, है ना, यहाँ पर ये जो है ये ब्लू कलर में ये कैपिटल आर और ये है स्मॉल आर, यानी भीतरी त्रिज्या, है ना, कैपिटल आर बाहरी त्रिज्या। तो अगर हम इसका क्षेत्रफल निकालना है तो इसका निकालेंगे हम, क्योंकि अंदर से तो खोखला है ये, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे हम। तो ये क्षेत्रफल होता है जो दो सकेंद्रीय वृत्तों के बीच का क्षेत्रफल होता है। तो अब देखो ये सिरे ऊपर नीचे एक जैसे हैं, एक ऊपर है एक नीचे है, तो हम लिखेंगे दो गुणा pi R square minus R square. दो सकेंद्रीय वृत्तों के बीच का क्षेत्रफल निकलता है पाई, मतलब बाहरी वृत्त का क्षेत्रफल माइनस भीतरी वृत्त का क्षेत्रफल। और यहाँ से अगर हम पाई कॉमन लें तो ये बचेगा, ठीक है ना, मतलब इस तरह से बनेगा। और वो ये है, दो का गुणा क्यों किया, क्योंकि सिरे ऊपर और नीचे दो हैं। अब हम यहाँ सब इसके वैल्यू रखेंगे तो आ, बेस्ट है कि यहाँ पे कुछ कॉमन भी हम ले लें, थोड़ा आसान हो जाएगा। तो हम पाई टू पाई कॉमन आ रहा है तो टू पाई कॉमन लिया हमने, R H plus R H plus R square minus R square. तो यहाँ पे देखो पाई की वैल्यू हम नहीं रखेंगे, उसका रीज़न ये है कि पाई अगर आप बाईस बटे सात रखते हो, ये सात कहीं कटेगा नहीं, और आपके बुक के पीछे भी पाई में आंसर है तो मैं पाई में ही इसको रखूँगा। लेकिन अगर अगर आपने पाई की जगह पे बाईस बटे सात रख भी दिया है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब ये वैल्यूज़ पुट करते हैं, कैपिटल आर पाँच है, एच इक्कीस है, स्मॉल are तीन है, एच फिर से इक्कीस है। कैपिटल आर फाइव का स्क्वायर करेंगे, थ्री का स्क्वायर करेंगे, टू पाई ये है एक सौ पाँच, सिक्सटी थ्री, पच्चीस माइनस नौ, और ये हिसाब करके आएगा एक सौ पाँच, पच्चीस, एक सौ तीस, एक सौ तीस में चौवन, एक सौ चौरासी, और ये आ जाएगा अठारह दूने छत्तीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आया है इसका संपूर्ण पृष्ठ। आयतन निकालना थोड़ा रिलेटिवली आसान है क्योंकि इसके आयतन में हम क्या करेंगे, बाहरी आयतन में भीतरी आयतन को माइनस कर देते हैं, मतलब बाहरी आयतन माइनस भीतरी आयतन। बाहरी आयतन pi capital R square H, भीतरी आयतन pi small R square H. तो यहाँ से हम पाई भी कॉमन ले लेंगे और एच भी कॉमन आ रहा है, ठीक है ना। तो ये बचेगा R square minus R square H. और एक बात ध्यान रखना, आप चाहो तो सीधे यहाँ से शुरू कर सकते हो कि आप लिखो आयतन और सीधे ये फॉर्मूला लिख दो। मैंने ये आपको इसीलिए यहाँ पर ये सब लिखा है ताकि आपको समझ आ जाए कि ये फॉर्मूला बना कैसे है। पाई ठीक है, कैपिटल आर तो अपना पाँच है, पाँच का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, एच इक्कीस है, ये हो जाएगा पाई गुणा पच्चीस माइनस तीन तिया नौ गुणा इक्कीस, पाई इंटू सोलह गुणा इक्कीस, और ये हो जाएगा सोलह कम सोलह का छः से सोलह कम सोलह छः, सोलह दूनी बत्तीस, तैंतीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो ये जो है हमारा आयतन आ चुका है तीन सौ छत्तीस pi centimetre cube. Okay, I hope ये पूरा सोल्यूशन आपको अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, किसी खोखले बेलन के बाह्य पृष्ठ और भीतरी पृष्ठ का अंतर एक सौ चवालीस वर्ग सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर कुछ बेसिक चीज़ें मैं लिख देता हूँ कि माना बाहरी त्रिज्या कैपिटल आर है, वैसे कुछ बच्चे नहीं भी लिखते हैं, कुछ टीचर भी ये नहीं लिखते हैं, इट्स ओके, कोई इतना ज़रूरी नहीं है, बट फिर भी एक तरीका है लिखने का। भीतरी त्रिज्या स्मॉल आर है और इसकी जो ऊंचाई है एच, तो ये हमने मान लिया है। अब क्वेश्चन में क्या गिवन है कि बाह्य पृष्ठ और भीतरी पृष्ठ का जो अंतर है वो चवालीस वर्ग सेंटीमीटर है। तो बाह्य पृष्ठ माइनस भीतरी पृष्ठ ये है चवालीस वर्ग सेंटीमीटर। बाहरी पृष्ठ होता है, देखो वक्र पृष्ठ की बात की जा रही है यहाँ पे, तो टू पाई आर एच होता है, लेकिन बाहरी त्रिज्या मैंने कैपिटल आर ली है तो मैं कैपिटल आर लिखूंगा। भीतरी पृष्ठ के लिए टू पाई स्मॉल आर आ जाएगा और ये फोर्टी फोर है। और ये क्या सिंप्लीफाई फर्दर हो सकता है, इसमें ऊंचाई भी दी है क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में एक तो ऊंचाई दी है और ये हमें ज्ञात करनी है, यानी हमें आर ज्ञात करना है बाहरी त्रिज्या और हमें स्मॉल are ज्ञात करना है भीतरी त्रिज्या। ओके, तो यहाँ पर टू पाई कॉमन लिया हमने, आर माइनस आर है और इवन एच भी कॉमन है। यहाँ पर वैल्यूज पुट करते हैं, two into twenty two upon seven R minus R into H is fourteen, ये फोर्टी फोर, दो से ये बाईस दूने चवालीस, चवालीस से ये चवालीस कट गया, सात दूने चौदह ये हो गया है। और अब ये दो नीचे जाएगा तो यहाँ पर आर माइनस आर आ जाएगा एक बटे दो, चाहे आप एक बटे दो लिखो या ज़ीरो दशमलव पाँच, जैसी ज़रूरत पड़ेगी। इसको समीकरण नंबर एक बना देते हैं, बाद में इसकी हम इसका यूज़ करेंगे। अब देखो क्वेश्चन में दूसरी कंडीशन क्या है। बेलन को बनाने में इतने घन सेंटीमीटर धातु का प्रयोग हुआ है, यानी जो इसका आयतन है, तो पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था आयतन कैसे निकलता है, बाहरी आयतन माइनस भीतरी आयतन, तो इस वजह से इसका फॉर्मूला ये बन जाता है खोखले बेलन का आयतन, ठीक है। और ये 99 है क्वेश्चन में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर पाई है, अब देखो ध्यान से देखो, यहाँ पे बहुत समझदारी से हम काम करेंगे। पाई की वैल्यू हम पुट करेंगे क्या, बाईस बटे सात, R square minus R square को एक एक बारी हम ये आप जानते हैं ना, x square minus y square होता है x plus y into x minus y, तो इसको हम इस तरह से लिख देंगे। और एच है यहाँ पर फोर्टीन, ये नाइन्टी नाइन आ चुका है, सात से कटेगा सात दूने चौदह दो, ग्यारह से ये कटा ग्यारह दूने बाईस और ग्यारह से ये कटेगा नौ। अच्छा अब ध्यान से देखो, दो दूने हुआ चार, और यहाँ पर हमारे पास आर माइनस आर है, आर माइनस आर ये कितना है, ये है, इसको तो ऐसे ही छोड़ देते हैं, और ये एक बटे दो है हमारे पास, और ये आ चुका है नौ। इतना समझ आ गया ना, यानी ये जो आर माइनस आर है ये हमने यहाँ से रखा केवल कैलकुलेशन को थोड़ा आसान बनाने के लिए। तो अब ये आर प्लस आर हमारा आ जाएगा नौ बटे दो, ये हमारा दूसरा समीकरण है। अब एक समीकरण ये है और एक समीकरण ये है, बहुत आसान है इन्हें हल करना। तो इनको हम सीधे प्लस करेंगे तो सीधे हम लिखेंगे कि समीकरण एक और दो से, तो समीकरण एक तो हमारी है आर माइनस आर बराबर हाफ, समीकरण दो है आर प्लस आर बराबर नौ बटे दो। इन्हें हम प्लस करेंगे, प्लस करके आर से आर कटा, ये आ जाएगा टू आर, और ये हुआ एक बटे दो प्लस नौ बटे दो, यानी ये आ जाएगा दस बटे दो और ये पाँच आ जाएगा। तो कैपिटल आर यहाँ पर आ चुका है पाँच बटे दो। इतना क्लियर है? कैपिटल आर हमारा पाँच बटे दो आया है और इसकी वैल्यू को हम यहाँ पुट कर देंगे तो स्मॉल are आ जाएगा, स्मॉल are आ जाएगा नौ बटे दो माइनस पाँच बटे दो, ये आ जाएगा चार बटे दो यानी दो। तो इसीलिए जो कैपिटल आर है इसको हम, आप, आप इसको पॉइंट में भी लिख सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। इसको भाग देके या तो ऐसे छोड़ दो, आई थिंक बुक के पीछे पॉइंट है, पॉइंट में आपका आंसर है, तो ये 2.5 सेंटीमीटर आ गया है, स्मॉल are तो 2 सेंटीमीटर, ठीक है, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर 38 है, 10 मीटर आंतरिक व्यास और का 14 मीटर गहरा कुआँ खोदकर उसकी मिट्टी कुएँ के चारों ओर 5 मीटर की चौड़ाई तक समान रूप से फैलाकर एक चबूतरा बनाया गया है। चबूतरे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखो ये यहाँ पर किस तरह से ये बनाया गया है। ये है कुआँ, इस कुएँ की जो 10 मीटर का आंतरिक, इस कुएँ का जो व्यास है ये 10 मीटर है, ये इसकी त्रिज्या है बाय the way, तो त्रिज्या हो जाएगी इसका हाफ 5 मीटर। इस कुएँ की ऊंचाई है 14 मीटर, ठीक है। यहाँ से जो मिट्टी निकाली गई है इसको इसके चारों ओर फैला दिया गया है, तो मिट्टी निकालकर इसके चारों ओर फैला फैला दिया गया है और एक चबूतरा बनाया गया है। तो चबूतरा मतलब आपने देखा होगा इस तरह से, इस तरह से चबूतरा बनाया गया है। चबूतरे की चौड़ाई 5 मीटर है, यानी ये 5 मीटर है यहाँ से यहाँ तक। लेकिन हमें चबूतरे की ऊंचाई, आई मीन हमें चबूतरे की ऊंचाई ज्ञात करनी है कि इसकी ऊंचाई क्या है, ठीक है। क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा कि चल क्या रहा है यहाँ पे। तो सीधी सी बात यह है, जितनी मिट्टी हम कुएं से बाहर निकालेंगे उतनी ही मिट्टी इस चबूतरे पर लगी है। तो कुएं का आयतन यानी कुएं से निकली हुई मिट्टी का आयतन बराबर चबूतरे का आयतन, सीधी सी बात है। लेकिन ये सब चीज़ों को हम पहले यहाँ पर जो गिवन इन्फॉर्मेशन है वो लिखते हैं। तो पहले कुएं की बात करते हैं। कुआं, कुएं की जो त्रिज्या है 5 मीटर है और इसकी ऊंचाई है, ये एक काम करते हैं, इसकी ऊंचाई को हम ले लेते हैं कैपिटल एच, है ना, क्योंकि स्मॉल एच हम चबूतरे की ऊंचाई ले चुके हैं। यह है 14 मीटर।
ओके, तो कुएं से निकली हुई मिट्टी का आयतन, तो ये तो सिंपली आ जाएगा pi r square H, capital H. Pi, देखो पाई की वैल्यू हम नहीं रखेंगे क्योंकि वो कट जाएगा एंड में, तो पाई है, पाई को एज it is रखेंगे, आर स्क्वायर और एच है अपना फोर्टीन, तो ये हुआ चौदह पच्चीस सत्तर, सात पच्चीस पैंतीस, three fifty pi metre cube. ठीक है, अब है हमारे पास चबूतरा। चबूतरा, देखो चबूतरा जो है वो एक प्रकार का खोखला बेलन है। अगर आप नोटिस करो तो चबूतरा एक प्रकार का खोखला बेलन है, है ना, जिसमें बाहरी और भीतरी त्रिज्याएं हैं। तो ये इसकी बाहरी त्रिज्या होगी, इसको हम नाम देते हैं कैपिटल आर। तो इसमें है बाहरी त्रिज्या। बाहरी त्रिज्या कैसे निकल निकलेगी, तो इसमें जो भीतरी त्रिज्या है उसमें चौड़ाई ऐड कर देंगे, यानी जो भीतरी त्रिज्या है पाँच मीटर है ना भाई, कुएं कुएं की जो त्रिज्या है वो पाँच मीटर है, वो चबूतरे के लिए भीतरी त्रिज्या हो जाएगी, तो पाँच मीटर, और चौड़ाई है वो भी पाँच मीटर है, तो ये दस मीटर हो गए, तो ये है दस मीटर। इसको मैं आर मान लेता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये, यहाँ पर इसको मैं अज्यूम कर लेता हूँ कैपिटल आर। ओके, और इसकी भीतरी त्रिज्या वो तो पहले से ही निकली हुई है, स्मॉल are, ये है पाँच मीटर। ऊंचाई ये एच हमें ज्ञात करनी है। तो चबूतरे का आयतन, चबूतरे का आयतन पाई, देखो खोखले बेलन का आयतन होता है pi r square minus r square into H. Pi को हम एज it is रखेंगे क्योंकि बाद में उसने कटना है। कैपिटल आर है अपना टेन, टेन का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर इंटू एच हमें ज्ञात करना है। ये हुआ सौ, ये हुआ पच्चीस, माइनस करेंगे पिचहत्तर आएगा, तो पिचहत्तर पाई एच। ठीक है, यहाँ तक। अब इन दोनों को हम, ये कुएं से निकली हुई मिट्टी का आयतन, ये चबूतरे का आयतन है, दोनों को बराबर करेंगे हम, तो यहाँ पर कर देते हैं इसे सॉल्व। तो कुएं चबूतरे का आयतन यहाँ पर है सेवेंटी फाइव पाई एच, कुएं से निकली मिट्टी का आयतन थ्री फिफ्टी पाई है ना, यूनिट हम बाद में लिख देंगे। पाई से पाई कैंसिल हुआ और यहाँ पर h बराबर आ जाएगा तीन सौ पचास बटे पिचहत्तर। तो ये कैलकुलेट करके आएगा, पॉइंट में आएगा ये, तो पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस कम पच्चीस, पच्चीस को सौ, ठीक है। और यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा तीन चौको बारह, फोर पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर। ये हमारा आंसर है। ध्यान रखना आपकी बुक के पीछे आंसर गलत है इस क्वेश्चन का। बुक के पीछे आंसर हो सकता है नई बुक में अपडेट हो गया हो, पुरानी बुक में यानी जो बुक मेरे पास है उसमें आंसर seven point two two metre है और ये आंसर सही नहीं है, this is the wrong answer, ये इसका करेक्ट आंसर है। यदि एक लंब वृत्तीय बेलन का व्यास पाँच प्रतिशत कम हो जाए तो ज्ञात कीजिए उसकी ऊंचाई में कितनी प्रतिशत की वृद्धि हो जाए जिससे आयतन में कोई परिवर्तन न हो। तो लंब वृत्तीय बेलन माना, अब हमारे पास देखो दो अलग अलग बेलन हैं, मतलब पहले पुरानी कंडीशन फिर नई कंडीशन लेके चलेंगे। तो जो हमारे पास ओरिजिनल है पुराना बेलन, मैं इसको पुराना बेलन नाम दे रहा हूँ, जो ओरिजिनल है हमारे पास, ठीक है। इसकी ऊंचाई ये है हाइट एच और जो इसका व्यास है ये है डी। तो इसका जो आयतन क्या होगा, तो आप जानते हैं कि आयतन का फॉर्मूला होता है pi R square H. R तो यहाँ पर जिक्र नहीं किया है, व्यास का जिक्र किया है, तो मैं इसको व्यास के रूप में ही लिख रहा हूँ ऐसे। और ये हो जाएगा एक बटे चार पाई डी स्क्वायर एच, है ना। ये पुराना बेलन है हमारे पास ओरिजिनल, तो ये ध्यान रखना हमारे पास ये पुराना केस है। आप समझ गए ना, यहाँ पर ये जो रेडियस है इसको मैंने डायमीटर अपॉन हाफ लिख दिया है, व्यास का आधा डायमीटर। त्रिज्या जो होती है ये व्यास की आधी होती है, इसलिए मैंने इस तरह से लिखा है। अब नए बेलन की बात करते हैं। नया जो बेलन है इसमें क्या होता है, देखो यहाँ पर जो इसकी ऊंचाई है ये मान लेते हैं कि जो ऊंचाई है वो एच डैश है। तो अब ऊंचाई जो है एच डैश हमें ज्ञात करनी है क्योंकि ऊंचाई का ही तो क्वेश्चन है। जो इसका व्यास है उसको डी डैश मानकर मैं चल रहा हूं, डी डैश। व्यास पाँच प्रतिशत कम हो जाता है, तो पहले तो डी था, इसमें से पाँच प्रतिशत कम हो गया है, तो ये हो जाएगा ninety five upon hundred D. आप चाहो तो इसको नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी डी भी कर सकते हो काट के, ये है। वैसे इसको चलो ठीक है ऐसा लिख देते हैं। और जो इसका आयतन है आयतन में we dash लिख रहा हूँ, सब में जो नया केस है उसमें डैश लगा रहा हूँ मैं। तो ये है pi r square h, normal formula तो यही है हम जो यूज़ करते हैं, लेकिन जो आर है वो इस बारी जो डी डैश है उसका आधा करेंगे हम, यानी नाइनटीन अप डी अपॉन ट्वेंटी है ना, इसका आधा। तो एक काम करते हैं, जैसा हमने यहाँ पर लिखा वैसा ही हम यहाँ पर लिख देते हैं, यानी एक बटे चार पाई डी डैश यहाँ पर हो जाएगा और एच डैश हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम वैल्यूज पुट करेंगे, one upon four pi d dash क्या है, नाइनटीन डी अपॉन ट्वेंटी है, आ, इसका स्क्वायर, और एच डैश तो हमें निकालना है। तो देखो एक बटे चार को एज इट इज़ रहने दो, पाई को एज इट इज़ रहने दो, उन्नीस का स्क्वायर होता है थ्री सिक्सटी वन, बीस का स्क्वायर होता है चार सौ, डी स्क्वायर एच डैश। अब क्वेश्चन में लिखा है कि ये दोनों बराबर हैं, है ना, ये we dash आया हमारा और ये वी है, तो ये दोनों क्वेश्चन में लिखा है कि ये दोनों बराबर हैं, एक ये और एक ये, इनको इक्वेट कर देते हैं। तो since v is equal to v dash, तो यानी हम लिख सकते हैं one upon four pi d square h is equal to one upon four pi three sixty one upon four hundred d square h dash. तो यहाँ पे इससे तो ये कट गया, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर भी कट गया, तो क्या बचा हमारे पास, h dash is equal to four hundred upon three sixty one h. यहाँ तक क्लियर हो गया है, मतलब एच डैश निकालेंगे हम एच की टर्म्स में तो ये ऊपर जाएगा ये। अब हमें एच डैश मिल चुका है एच की टर्म्स में, तो ऊंचाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, तो ऊंचाई में वृद्धि, ऊंचाई में वृद्धि प्रतिशत में, ध्यान रखना जब भी किसी भी चीज़ में हम प्रतिशत वृद्धि ज्ञात करते हैं तो सबसे पहले अंतर होना चाहिए कि अंतर क्या है और पुराना वाला क्या है, उसमें सौ का गुणा कर दो। अंतर यानी नई ऊंचाई में से हम पुरानी ऊंचाई को माइनस करेंगे, ये है, ठीक है। तो यहाँ पर ये है 400 hundred h upon three sixty one, पुरानी तो एच यही है, अपॉन एच इंटू हंड्रेड, ठीक है। और अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये इधर जाएगा, तो 400 hundred h minus three sixty one h divided by three sixty one नीचे आएगा एच, ये इस तरह से इंटू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा यहाँ पर माइनस करके थर्टी नाइन एच सौ का भी गुणा कर देते हैं अपॉन 361 एच, एच से एच कटेगा और यहाँ पर हमें भाग देना है, तो ये लगभग 10.8% के आसपास आ जाएगा और ये हमारा आंसर है। ओके, ऑलराइट, और इसी के साथ इस प्रश्नावली का समापन होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। बाकी क्वेश्चंस के videos के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.